हमारे मुम्रा शहर में पहली बार क्रिकेट कोचिंग स्टार्ट हुई है जिसके कोच खुछ जावेज जैस खान है जो की मुम्बई रंजी ट्रॉफी के बड़े खिलाडी है जावेज ने रंजी दे गौड आफ क्रिकेट यानी सचिन टिंडूलकर के साथ खेली है जिस वक्त और भी बड़े खिलाडी पिच पर उतरे हुए थे जावेज जैस ने बीड़ा उठाया है कि यूद को क्रिकेट से जोड़ा जाए कोचिंग मुम्रा के जेके टर्फ में ही की जाएगी ये टर्फ और सीजन टर्फ है स्कूल और ग्रूप कोचिंग भी की जाती है मैं स्क्रामदिन खाल और आप देख रहे हैं प्रहाटेंग्स मुम्रा के अमरीत नगर दरगाह रोड पर अब सीसी टीवी कैमरे लग चुके हैं एक नहीं दो नहीं बलकि 50 कैमरे रोड और गलियों में लगाए गए कल विरोधि पक्षनेता अश्रफ सानुपठान ने इन कैमरों का उदगाटन किया है आपको बता दे कि इन कैमरों के उदगाटन उसी दिन होना था जिस दिन अमरीत नगर गेट का उदगाटन हुआ था मगर कुछ टेक्निकल प्रोब्लम की वज़ा से इसका उद्गाटन नहीं हो पाया था, जिसे कल उद्गाटन किया गया है, कैमरे लगने के बाद कहीं न कहीं अपराधी कद्विधियों पर लगाम लगेगी और अपराध करने वाले भी बेनकाब होगे, शानुपठान ने बताया है कि अक्सर लोग कैमरे के वायर काड़ देते हैं ताकि कैमरे बंद हो जाएं और वो अपराध को अन्जाम दे सकें, मगर वहाँ जो कैमरे लगाए गए हैं, अगर कोई भी इनका वायर काड़ देगा, तो यह आटोमेटिक वाइफाई से कनेक्ट हो जाएंगे, जुरूधि पक्षनेता शानुपठान ने उद्घाटन के बाद क्या जानकारी दी है, सुनूएंगे। हमारा एक बहुत बड़ा काम, उस वकट कुछ छोटे डिक्कतों की वज़े से, छोटे कारमने की वज़े से, पूरा नहीं हो पाया था, जिसमें था हमारे 50 CCTV कैमरे, और वो कैमरे हम लोग उन्हें शंकर मंदिर से लेके, अलमास के परिसर तक पे, किन किन जगाओं पे जहाँ डेंसिटी है, जहाँ क्राउड एरिया है, उन जगाओं पे लगाए, आप देख सकते हैं मेरे पीछे, इस चेका के ओपर, इस चिज़ा पे 17 कैमरे लगबक इसी प लोग उन्हें लगाए, उसके बाद कैमरे खडी मेशीन की तरफ लगाए, उसके बाद कैमरे पाइप कमपॉर्ट में दादा के दाधी कॉलनी जोदी बिल्डिंग के पास लगाए, ऐसा बहुत जगा कैमरे लगाए, और कई कैमरे गोपनी हैं, यह जो दिक्कत हुई थी, वायर काटे थे लेकिन मुमरा कौसा की आवाम, पुलिस डिपार्टमेंट, ट्राफिक पुलिस और साथ ही में नागरिक, रिक्षे वाले, सफर करने वाले, बाहर से यहाँ पर अपने बॉंबे से आने वाले लोग, यहां से मुंबई जानेवाले लोग उन सभी लोगों को कभी भी कोई चीज की डाटा की जरुआते इंशालाब वो डाटा हमारे पास कही न कही तरीके से हमने अवेलेबर रखा और मुझे यकीन है अल्ला की जास से और इस टेकनोलिजी से भी कि इस टेक्नोरिकी के गारण क्राइम कम होगा एतियादी रहेगी श्रकानी कम होगा ने शादो पूरी तरीके से खतम होगा हर लोग जो कुछ तादागरी करने होले वह इनके दायरे में रहेंगे और कुछ लोग अगर ये कैमरे के वायर काटे ज़रूरी एक चीज़ जैसे ही कैमरे के वायर काटे है जिसकी ज़र आप देख रहें जो इस इसे लुश्र काटा और को फॉर्ट वायफा रोज से वायफा पर वायफा कॉनेक्ज़ तो क्याट रहा है वह वी उसमें की घ्रलोड जाएकण कसे टेक्नोरी यह उस तरह के लोग भी चतुर हो गए तो उनका भ लेकिन इस परिस्टर के लोगों के साथ हमारे शेयर वाजियों के साथ बहुत अच्छी यह पहले आप लोग कि आप लोगों कि जरूर सुचना इसे नहीं पहुचा रहे कि कभी भी कोई दिक्कत हो तो आप हमसे संपर्क कर सकते हमारे कारले में मेरे कारले में आ सकते आपको इ पादीरत को भी यहां पर कोई चिसकी नहीं आपको डीटल चीए तो डाटा के जरी आप तक पहुच जाईगी यह सारे कैमरे के माध्याम से अगर कुछ रहा तो हमने फुलिस डिपार्टमेंट को भी इससे सतर्थ किया है इतना ही किये अपने दोष़ पूरा करता हूँ हमेशा दुआ हो में याद खना ऐसी दुआ करना कि इससे स्यादा इस शेहर मासी के निए हमारे मुम्रा के नियए मुम्रा कौसा के नहीं अल्ला ताला हमसे काम ले सके हमारी टीम, हमारी साती हम सभी लोग मिलके इस शेहर के नहीं काम कर सके खुदा आफिर, जैहीं, जै माराष्ट